नमस्कार दोस्तों हो सकते हैं Hemogold XT टेبلेट का उप्योग शरीर में Iron Deficiency Anemia होने पर किया जाता है यानि शरीर में आईजरेन की कमी की वज़ませे खुन की कमी होने पर या खुन की कमी को होने से रोकने के लिए Hemogold XT टेबलेट का उप्योग किया जाता है Hemogold XT Tablet शरीर में खून की कमी को पूरा करती है और शरीर की कमजोरी को दूर करने में मदद करती है शरीर में खून की कमी को मेडिकल भाशा में एनीमिया भी कहते है Pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को भी Dr. Hemogold XT Tablet को लेने की सला दे सकता है Pregnant महिलाओं को Pregnancy के दोरान, Iron और Folic Acid की अधिक आवशकता होती है Pregnancy के दोरान अगर कोई महिला परियाप मात्रा में Iron का सेवन नहीं करती है तो Pregnant महिलाओं में खून की कमी हो सकती है Hemogold XT Tablet के अंदर Iron के 7-7 Folic Acid भी मौजूद होता है Folic acid शरीर में carbohydrate को glucose में बदलने का काम करता है, जिसकी वज़ा से शरीर को energy मिलती है Pregnant महिलाओं में बच्चे के विकास के लिए भी Folic acid बहुत ही जरूरी होता है इसके अलावा शरीर में Folic acid की कमी होने पर भी शरीर में खून की कमी हो सकती है Hemogold XT tablet का सेवन महिलाएं, वह पुरुष दोनों ही कर सकते हैं अब हम डिसकस करेंगे कि शरीर में खून की कमी होने पर क्या-क्या लक्षन हो सकते है शरीर में खून की कमी होने पर शरीर में बहुत ज्यादा थकान होना शरीर में बहुत ज्यादा कमजोरी होना तवचा और आंखों में पीलापन होना, उठते या बैठते समय चक्कर आना, हाथों वपैरों का थंडा होना, सिरदर्द रहना, छाती में दर्द होना, नाखोनों का कमजोर होना वर नाखोनों का आसानी से तूटना, शरीर का तापमान कम रहना, सांस लेने में तकलीफ होना, सांस फूलना और दिल की धड़कन का तेज होना आदी लक्षन शरीर में खून की कमी होने पर हो सकते हैं इसके अलावा मिट्टी या कागस खाने की इच्छा होना आदी लक्षन भी शरीर में आईरन की कमी होने पर भी हो सकते हैं यदि कोई छोटा बच्चा ज्यादा मिट्टी खाता है, तो ये लक्षन शरीर में आईरन की कमी होने पर भी हो सकते हैं। शुरुआत में ज्यादातर व्यक्तियों में खून की कमी होने पर कोई लक्षन नहीं होते हैं। लेकिन जब शरीर में एनीमिया की गंभीरता बढ़ती जाती है, वैसे वैसे एनीमिया के लक्षन भी बढ़ते जाते हैं। इसलिए शरीर में खून की कमी को पूरा करने के लिए और शरीर में कमजूरी को दूर करने के लिए डॉक्टर हेमोगोल्ड XT टैबलेट को लेने की सला दे सकता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें साइड इफेक्ट्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में हेमोगोल्ड XT टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में हेमोगोल्ड XT टैबलेट की वज़ा से कुछ साइड एफेक्ट्स हो सकते हैं हेमोगोल्ड XT टैबलेट की वज़ा से कुछ व्यक्तियों में कब्स होना या दस्त होने की समस्या हो सकती है इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में हेमोगोल्ड XT टैबलेट की वज़े से उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, बधजमी या सीने में जलन होना और पेट में दर्ध हो सकता है आम तोर पर ये साइड इफेक्ट्स अस्थाई होते हैं और जैसे जैसे आपका शरीर हेमोगोल्ड XT टैबलेट के साथ तालमेल बनाता है, वैसे वैसे ये साइड इफेक्ट्स भी कम हो जाते हैं यदि इन में से कोई भी साइड इफेक्ट्स लगातार बना रहता है या ज्यादा होता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए हेमोगोल्ड XT टैबलेट की वज़ह से तट्टी का रंग ब्लैक हो सकता है हेमोगोल्ड XT टैबलेट की वज़ह से तट्टी का रंग ब्लैक होना एक सामान्य बात है हेमोगोल्ड XT टैबलेट की वज़ह से तट्टी का रंग ब्लैक होना कोई नुकसान दायक नहीं होता है अब हम डिसकस करेंगे कि Hemogold XT टैबलेट को कैसे लेना रेकमेंड़ होता है। अंदर प्रेगनन्ट महिलाओं को Dr. Hemogold XT टैबलेट को प्रेगननसी के पहले 12 सप्ता यानि प्रेगननसी के पहले 3 महिने पुरे होने के बाद ही Hemogold XT टैबलेट को शुरू करने की सला देते हैं। लेकिन यदि किसी प्रेगनन्ट महिला को एनिमिया की गंभीरता ज्यादा है, तो Dr. प्रेगनन्ट महिलाओं को प्रेगननसी की शुरुआत से भी Hemogold XT टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। Hemogold XT टैबलेट की डोज, उम्र शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको Hemogold XT टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की Hemogold XT टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। डॉक्टर Hemogold XT टैबलेट के साथ विटामिन सी की टैबलेट या विटामिन सी से भरपूर खादय पदार्थों जैसे टमाटर, आवला, संतरा, स्ट्रॉबेरी, अंगूर, अम्रूद और कीवी आधी को खाने की सला दे सकता है। क्योंकि विटामिन सी शरीर में आईरन के अवशोशन को बढ़ावा देता है, जिसकी वजह से Hemogold XT टैबलेट की प्रभावशीर्ता बढ़ जाती है। आईरन के साथ चाए, कॉफी, साबुत अनाज, अंडे और दूद या दूद से बने खादय पदार्थों को खाने से बचना चाहिए, क्योंकि इनकी वजह से शरीर में आईरन का अवशोशन कम हो सकता है। शरीर में एनीमिया की जाच कराएं बिना Hemogold XT टैबलेट को ज्यादा लंबे समय तक नहीं लेना चाहिए, क्योंकि शरीर में एनीमिया होने के अन्यकारण भी हो सकते हैं। जैसे शरीर में विटामिन B12 की कमी होना, हीमोलिटिक एनीमिया होना, अप्लास्टिक एनीमिया होना और साइड्रोब्लास्टिक एनीमिया होना, अगर आपके शरीर में खून की कमी किसी अन्यकारण की वजह से हैं। और आप शरीर में खून की कमी को पूरा करने के लिए डॉक्टर की सला के बिना ही लगातार कई महिनों से हमोगोल्ड xt टैबलेट को ले रहे हैं. तो ऐसी स्थिती में हमोगोल्ड XT टैबलेट को लेने से शरीर में आइरण की ओवर्डोज हो सकती है. शरीर में आइरन की ओवर्डोज लिवर, हार्ट, ब्रेन और शरीर के अन्य ओगन्स को नुकसान पहुचा सकती है इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना ज्यादा लंबे समय तक हेमोगोल्ड XT टैबलेट को नहीं लेना चाहिए हेमोगोल्ड XT टैबलेट के साथ पेट में गैस व एसिडिटी कम करने वाली एंटासिट दवाईयान, कैल्शियम सप्लिमेंट्स, टेट्रसाइक्लिन एंटिबायोटिक्स, पैनिसिलिन एंटिबायोटिक्स, थाइरोइड की टैबलेट और पारकिंसन्स डिजीज में उप्यो के साथ इंट्रैक्ट कर सकती है, जिसकी वजह से दवा की प्रभावशीलता कम हो सकती है, या साइड इफेक्स होने का भी जोखिम अधिक हो सकता है, अगर आप इन में से कोई भी दवा लेते हैं, तो आपको हेमोगोल्ड XT टैबलेट और इन दवाओं में कम से कम दो से ले पालक, सूखी किश्मिश, अमरूद, केला, बादाम, काजू, अखरोट, तिल, गुड़ और मुंगफली आधी का सेवन परियाप्त मात्रा में करना चाहिए, क्योंकि इन में आईरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है, और इनका नियमित रूप से सेवन शरीर में खून की कमी को दूर करता है, और शरीर में खून की कमी होने से बचाव करता है, वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका हेमोगोल्ड XT बंधित कोई प्रश्ण है, तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.